किसानों के लिए सरकार की तरफ से ज़बरदस्त खुशखबरी जारी हो चुकी है। अगर आप भी एक किसान हैं और आपने कर्ज लिया हुआ है तो दोस्तों आपके लिए सरकार ने ज़बरदस्त तोहफा जारी कर दिया है। यानी कि तैंतीस हजार से भी अधिक किसानों का कर्ज माफ करने की सरकार द्वारा घोषणा की गई है। दोस्तों आपको बता दें कि करीब 190 करोड़ रुपए सरकार किसानों के माफ करने जा रही है। अगर आप भी एक किसान हैं और आपने सरकार से कर्ज लिया हुआ है तो कृपया इस वीडियो को आप अंत तक देखते रहेगा। किन किन किसानों का कर्ज माफ होने वाला है उसके बारे में हम आपको यहाँ पर तमाम जानकारी देने वाले हैं। आपसे हमारा छोटा सा निवेदन है कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसानों के लिए सरकार की तरफ से यह एक बड़ी खुशखबरी जारी की गई है, क्योंकि काफ़ी लंबे समय से किसान कर्ज माफ़ी को लेकर इंतजार कर रहे थे कि सरकार किसानों का कर्ज कब माफ करेगी। दोस्तों लेकिन हाल ही में सरकार द्वारा कर्ज माफ करने की घोषणा की गई है। आपको बता दें कि सर्किट हाउस में पत्रकारों से बातचीत के दौरान कृषि मंत्री ने कहा है कि बकाये बिजली बिल में यूपी के किसानों को अब जेल नहीं जाना पड़ेगा। देखिए, अगर आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आपको यह लाभ मिलेगा। अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी नहीं हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा कि आप किस राज्य से रहने वाले हैं। उन्होंने कहा है कि नलकूप का बकाया होने के बाद भी उसका जो बिजली कनेक्शन है वह भी नहीं काटा जाएगा। यानी कि अगर किसान बिजली का बिल नहीं भरते हैं तो किसानों को जेल भी नहीं जाना पड़ेगा और साथ ही साथ जो नलकूप है या फिर आप कह सकते हैं ट्यूबवेल है, अगर वहाँ पर यानी कि आप बिजली का बिल नहीं भरते हैं और ट्यूबवेल का आपका कनेक्शन है तो वह भी कनेक्शन नहीं काटा जाएगा। साथ ही 50% अनुदान पर किसानों को बिजली मुहैया कराई जा रही है। वहीं आपको बता दें कि प्रदेश सरकार 19 जिलों के तेरह, सॉरी, तैंतीस हजार से भी अधिक जो किसान हैं उनका कर्ज माफ करने जा रही है। करीब 190 करोड़ रुपए कर्ज माफ किया जाएगा।
कृषि मंत्री ने बताया है कि 2017 में योगी आदित्यनाथ जी की सरकार बनने के बाद कैबिनेट में किसानों की कर्ज माफी का निर्णय लिया गया था, जिसके अंतर्गत लाखों किसानों के कर्ज माफ भी हुए थे। अगर आप भी एक किसान हैं तो आपका भी कोई ना कोई कर्ज माफ हुआ होगा। वहीं उस दौरान किन्हीं दोस्तों कारणों की वजह से काफ़ी किसान ऐसे थे जो छूट गए थे, यानी कि तेरह सॉरी तैंतीस हजार से भी अधिक किसानों का जो कर्ज है वह माफ नहीं किया गया था। लेकिन अब दोबारा से सरकार किसानों का कर्ज माफ करने जा रही है। 190 करोड़ रुपए का कर्ज माफ सरकार करेगी और सरकार ने इसके बारे में गजट भी जारी कर दिया है। दोस्तों, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाकर देख सकते हैं या फिर आप ट्वीट पर भी जाकर देख सकते हैं। इनके आप जो उत्तर प्रदेश की ऑफिशियल ट्वीट है योगी जी की, आप वहां पर भी जाकर देख सकते हैं। वहां पर भी दोस्तों ट्वीट किया गया है कि कितने किसानों का और किन किसानों का जो कर्ज है वह माफ होने जा रहा है। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपका कोई भी सवाल है तो आप सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर यदि आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। दोस्तों, आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।